अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम अपने कंप्यूटर को डिफरेंट वायरसेस से किस तरह से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आजकल क्योंकि कंप्यूटर के साथ पोर्टेबल मीडिया यानी यूएसबी ड्राइव्स और मोबाइल फ़ोन्स की अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है, सो 80% viruses infected USB drives और मोबाइल फ़ोन्स के ज़रिए से कंप्यूटर को इन्फेक्ट करते हैं। जैसे ही हम अपने कंप्यूटर के साथ कोई पोर्टेबल मीडिया अटैच करते हैं तो उसमें मौजूद ऑटो रन का स्क्रिप्ट ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है, जिसके साथ ही अक्सर औकात वायरस के रन होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसे ही हम कोई पोर्टेबल मीडिया अटैच करते हैं, जैसा कि मैंने अभी यूएसबी अटैच की है, तो आप देख सकते हैं कि ऑटो रन का स्क्रिप्ट यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हुआ है और यहाँ पर हमें ये डिफरेंट ऑप्शंस शो करवा रहा है। It means कि आपकी यूएसबी में मौजूद जो ऑटो रन का स्क्रिप्ट था वो एक्टिवेट हो चुका है। अगर इस यूएसबी में ऑटो रन के स्क्रिप्ट में कोई भी वायरस मौजूद हुआ तो वो इस स्क्रिप्ट के साथ ही एक्टिवेट हो जाएगा और आपके कंप्यूटर को इन्फेक्ट कर सकता है। अब हमने करना क्या है कि अपने कंप्यूटर की सेटिंग्स को इस तरह से एडजस्ट करना है कि जब भी कोई पोर्टेबल मीडिया अटैच हो तो उसका ऑटो रन का स्क्रिप्ट ऑटोमेटिकली एक्टिवेट ना हो। तो इसके लिए हमें अपने कंप्यूटर में रन की एप्लीकेशन को ओपन करना है। रन की एप्लीकेशन को आप स्टार्ट मेन्यू से सर्च भी कर सकते हैं या फिर विंडोज़ बटन के साथ आर का बटन प्रेस करके भी ओपन कर सकते हैं। रन की एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें टाइप करना है G P E D I T dot M S C, G P edit dot M S C और इसको ओके कर देना। यहाँ पर आपके पास local group policies editor open हो गया है। यहाँ से हमने ऑटो प्ले की सेटिंग्स को डिसेबल करना है। यहाँ पर डिफरेंट ऑप्शंस मौजूद हैं। यहाँ से हमने एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स को एक्सपेंड करना है। इसके अंदर विंडोज़ कंपोनेंट की ऑप्शन को एक्सपेंड करना है और यहाँ पर ऑटो प्ले पॉलिसीज़ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऑटो प्ले पॉलिसीज़ पे क्लिक करेंगे तो राइट साइड पे आपके पास कुछ सेटिंग्स शो होंगी, जिसमें सबसे पहली सेटिंग है टर्न ऑफ ऑटो प्ले। आपने इस पर राइट क्लिक करना है और इसको एडिट करना है। जब आप इसको एडिट करेंगे तो इस तरह का डायलॉग आपके सामने आएगा। आपने यहाँ पर इनेबल के रेडियो बटन को चेक कर देना है। यहाँ पर मैंने इनेबल को क्लिक किया और इसके साथ ही आप यहाँ पर देखेंगे कि कितनी ड्राइव्स पे अप्लाई करना है। तो मैंने यहाँ पर इसको ऑल ड्राइव्स कह दिया कि तमाम ड्राइव्स पे ये उसको इनेबल कर दे। टर्न ऑफ ऑटो प्ले को इनेबल करने का मतलब ये है कि अब ऑटो प्ले का कोई भी स्क्रिप्ट किसी भी ड्राइव पर रन नहीं होगा। इसके बाद आपने इसको अप्लाई करके ओके कर देना है।
इसी तरह से आपने यूज़र कॉन्फ़िगरेशन में भी सेम प्रोसेस रिपीट करना है। Administrative templates, Windows components, auto play policies, turn off auto play और enable for all drives, okay, और इसको हमने क्लोज कर देना है। अब हमारा ऑटो रन का स्क्रिप्ट डिसेबल हो चुका है। लास्ट स्टेप पे हमें क्या करना है, अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना है और रीस्टार्ट होने के बाद आप जो भी portable device, USB, mobile device, कोई भी डिवाइस जब अटैच करेंगे तो उसमें अगर कोई भी ऑटो रन का स्क्रिप्ट मौजूद होगा तो वो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट नहीं होगा, जिसके ज़रिए से आप 80% अपने कंप्यूटर को पोर्टेबल मीडिया इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करते हैं। सो, हमारा कंप्यूटर रीस्टार्ट हो चुका है। अब हम यूएसबी ड्राइव इंसर्ट करके देखते हैं कि क्या कोई स्क्रिप्ट एक्टिवेट होता है या नहीं होता। तो ये मैंने यूएसबी अटैच की। सो, इस तरह से हम अपने कंप्यूटर को ऑटो रन वायरसेस से प्रोटेक्ट कर सकते हैं।